जल्धारा में प्रिवेश करते ही ये कलात्म कलाकरतियां हमारा स्वागत करती हैं सीटी के बीच में ऐसा नैचुरल स्पेस देखके थोड़ा सा अच्छा लगा दिल को अच्छा लगा यहां पर आके अजीवो गरीब मूर्ती आधा शरीर इस्त्रीक और आधा मचली का उद्रत की गोद में फवारे मानों अठ्खे लिया कर रहे हैं रिम जिम के तराने लेकर आई बरसाथ इनका कहना है कि यहां आए तो लगाओ कि प्रक्रेति की गोद में चले आए हैं दोस्तों क्या आप जैपूर की भीड भरी जंदगी और शोर से कुछ उकता से गए हैं तो चले आए कुदरत की च्छाओं में जलधारा गार्डन देखने के लिए यह खुबस्वरत पार्क जवाहरलाल नहरु मार्ग पर स्थित है इसके पास ही है शिक्षा संकुल का गेट आईए जाने यहां बोर्ड पर क्या दिखा है वित्रों हम आए हैं जयपुर के जलधारा पार्क में और यहां पर रिखा भी हुआ है यह पर्यावरन मेंत्री क्षित रहे एको फ्रेंडी इस पार्क में प्रिवेश करते ही उद्रत के द्वारा गढ़े गए पत्त्रों की खुबसूरती पर मन मोहित हो जाता है यहां लिखा भी है जेडिये जलधारा आएए चलते हैं गुलावी नगर के खुशनुआ मौसम में इस असीन पार्क का नजारा देखने के जाए इस पार्क की एंट्री फीज है 30 रुपे यह देखे 30 रुपे का टिकेट लीचे और पार्क का मजा लेनी के लिए चलिए कर दो कि कुद्रत का नजारा है चारों तरफ हर्याली खुशुरत में और शेपर में ऐसी खुशुरत इको फ्रेंडी पार्क मिल जाए तो वा क्या बात है जाए यह जुए तो पार्क के नियमूं का पालन कीजिए वरना पैनल्टी के लिए तैयार हो जाईए पैट्स आर नोट अलाउट हीर दोस्तों जब तुम भीड और शोर से परेशान हो जाओ तो यहां चले आना हरे भरे दरक्तों की च्छाओं में फूलों की खुश्बू में तो आपको यहां शान्ती का एहसास होगा प्रेमियों के लिए यह दरक्त और लताएं कामदेव और रती से कम खुबसूरत नहीं है युवा दिल की धड़कनों को यहां आकर अपने पन का एहसास होता है जब वह कुदरत के करीब आते हैं तो उनके दिल भी एक दूसरे के करीब आ जाते हैं कुशलाईने याद आ रही है खुश्बू बन कर तिरी सांसों में समा जाएंगे सुकून बन कर तिरे दिल में उतर जाएंगे महसूस करने की कोशिश तो कीजिए एक बार दूर रहते वे भी पास नजार आएंगे दोस्तों आपने मरमेड अथा जलपरी के बारे में सुना है इस गार्डन में भी एक जलपरी है जिसका सिर्वे धर्ड औरत का है और निचले भाग में पैरों के स्थान पर मचली की दुम है एक मानिता यह भी है जलपरी अफरी की जल आत्माओं में से एक है वहें बीमारों को ठीक करती है और सभग लेकर आती है एक रहसे में कहानी और भी है एक बार एक खुबसूरत लड़की एक गडरिये से प्रेम कर वैठी पर उसे पा न सकी दुखी होकर उसने तलाब में चलांग लगा दी और एक मचली का रूप ले लिया परन तु कहते हैं पानी भी उसकी सुन्दरता को छीपा न सका इस कारण उसने एक जलपरी का रूप धारन कर लिया ए दिल कहीं और चल यहां बहुत से सेलफी पॉइंट हैं उनमें से एक पॉइंट की यह भी है दोस्तों यहां आकर लगता है कि प्रकृती एक करिश्मा हैं जिस पर हम निर्भर हैं प्रकृती की खुबसूरती ही काफी होती है हमें तरो ताजा रखने के लिए प्रकृती एक ऐसी विवस्ता है जो सिर्फ देती है बदले में कुछ लेती नहीं माना की गुलावी शहर जैपूर खुबसूरत है लेकिन चलधारा की सुन्दरता फूलों की मिठी खुश्वू और ताजी हवा के एहसास की तुलना किसी से नहीं की जा सकती कुद्रत के इस करिश्मे को हम भले ही काटे छाटे लेकिन ये करती हमेशा हमारी रखवाली है यहां हमारी मुलाकाज कुछ नौजवान दोस्तों से हुई जो यहां की खुश्वूरती देखने के लिए है सबसे बेले तो आपना परिश्य दीजिए सर मैं तरोन हूँ राइस्तान जैपूर से ही हूँ आपको यहां की प्राक्रिति केसी लगी बहुत ही आपको कैसे लगा यहां का बाता बरन जा रही है कि दुनिया से नेचुरल भ्यूटी कम होती जा रही है यहां आकर कैसा लगता ना बहुत पेड़ की करीब आगए तो यह है बांस के खुबसूरत पेड़ राजस्तान में और जैपूर में ऐसे पेड़ बहुत कम दिखाई देते हैं तो यह दिखिए लंबे-लंबे बांस इसा लगता है कि कुद्रत की गौद में आ गये हैं और जैपूर में ऐसे जगे में जाए हैं क्या बात है इस फबवारे को देखा तो कॉलेज के दिनों में एंड्रियू मार्वल की दि गार्डन कविता की कुछ लाइने याद आ गई यहां एक बहते फबवारे के पास आराम करते हुए या एक फल्क के पेड़ की काई भरी जड़ों में बैठ कर मेरी आत्मा एक पुराने जैकिट की तरहां मेरे शरीर को उतार कर श्याखाओं में उड़ सकती है बच्चों के लिए स्लाइट्स है पर बच्चे है कहां यहां कुछ दोस्तों से मुलाकात हुई जो जलधारा की खुरसूरती को देखने के लिए आए हैं सबसे पहले हैंसम बॉइस आप अपना परिश्य दीजिए आपका शुब नाम हेलो मैं नेम इस शुबं मेरा नाम अन यहां की नैचरल ब्यूटी आपको कैसी लग रही है要 ह애 बहुत पहल पर सीटी के बीच मैं ऐसा नैचरल स्पेस् के ठोड़ासा अच्छा लगा दिलन अच्छा लगा यहां पर आके हुआ आपको नहीं लगता कि धीरे धीरे नेचर खत्म होती जा रही है, यह सीमेंट के जंगल बढ़ते जा रहे है और पेड कटते जा रहे हैं, लेकिन जैपुर जैसे इस शेहर में इतनी खुबसुरत जगे और अची बात है, यहां का वातावरन है, तो आप यहां जो जल धाराए हैं, पानी के फबारे हैं, उनके लिए क्या कहने चाहेंगे? जी अच्छे फुमारे लगे हैं और जो है नेचर उसके क्लोज आ रहे हैं, लोग जो गुमने आएंगे तो उनको पता चलेगा कि नेचर के सी यहां है, तो कहते हैं ना, लव एंड लिव इद नेशर, जी सर्ट इस बीटिफॉल नेशरल ब्यूटी, अची लगी? अरे यह बोल नहीं पा रहे हैं, तो मुझे वद लाइने याद आ गई, शब्द तो शोर है, शरावा है, भाव सागर में गुलता हुआ बताशा है, अरे दिल की बात होटों से भले हैं ना कहो, यह नजरे हैं क्रेम की रह क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, अची उंकल जरे हैं, दोस्तों, इस गार्डन में घूमने और देखने के रिए बहुत खुबसूरत वातावरन हैं, मैं जानता हूँ, आप जब देड़ दू घंटे यहां घूमेंगे, तो ठक तो जाएंगे ही, लेकिन यदि ठकने के बा यहां रेस्टोरेंट भी है, जो बहुत ही वाजिब दाम पर हमें खाने पीने के बस्त में उपलब दिकराता हैं, राहूल चौदरी और रिशिरा चौदरी को बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने हमारे इस व्लॉग को बनाने में बहुत बड़ा सहयूब दिया, धन्यव यदि ये व्लॉग अच्छे लगा हो, तो लाइक जरूर करें, और मित्रों को अधिक से अधिक शेयर भी करें, ताकि जैपुर के इस अंजान लेकिन बहुत ही खुबसूरत पार्क से उनका भी परिश्य हो, और वो यहां घुमने के लिए आएं, और यदि पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं, तो सब्स्क्राइब तरन करें, मैं घुमकड हूँ आपके लिए इस तरह के खुबसूरत व्लॉग लाता ही रहूंगा, हाँ एक बात और याद रखिए, कि आप मुझे कमेंट करके अवश बतलाएं कि आपको यह वीडियो लगा कैसा, आपके कमेंट्स म भुपाली के इस शेर के साथ व्लॉग कांत करता हूं, तुम से मिलकर इमली मीठी लगती है, तुम से बिछड कर शेहद भी खारा लगता है